Hi guys, welcome back to my channel. I hope आप सभी बहुत ही अच्छे से होंगे। तो यहाँ मैंने शीतला सप्तमी के भोग की तैयारी कर ली है। बादाम जो है वो मैंने साफ़ पानी में धो के हल्के गर्म पानी में भिगो के रख दिए हैं। पचकूटा मैंने उबाल के रख दिया है और यहाँ पर आटे में मैंने हल्दी और थोड़ा सा अजवाइन डाल के उसे लगा के रख लिया है। तो मेन मेन काम हो गया है। अभी मैं फटाफट से आई हूँ सब्ज़ी बनाने के लिए। तो यहाँ हमारा पैन गर्म हो चुका है, तो मैंने इसमें डाला है ऑयल। ऑयल को गर्म होने के लिए रख देंगे। ऑयल यहाँ पे गर्म हो चुका है, तो मैंने उसमें डाला है एक चम्मच जीरा। तो जीरा डालने के बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हींग पाउडर। अब इसे जो है वो एक चम्मच की हेल्प से जो है वो अच्छे से ऑयल में मिक्स कर लेंगे। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ रेड चिली पाउडर। यहाँ पे मैंने डेढ़ छोटा स्पून जो होता है वो डाला है और इसे जो है वो हम अच्छे से ऑयल में मिक्स करेंगे। इस समय आपके गैस का फ्लेम जो है वो धीमे रहना चाहिए क्योंकि मिर्ची बहुत जल्दी से जल जाती है। तो अभी ये जो बॉइल्ड पचकूटा था, मैंने इसमें अक्खी लाल मिर्च भी डाली है क्योंकि मुझे और मेरे हस्बैंड दोनों को ही तीखा खाना पसंद है। तो एक दो लाल मिर्ची मैंने इसमें बॉईल करते वक्त ही डाल दिया था और थोड़ा सा नमक डाल के बॉईल किया था। तो अब वो है हम तेल में इसको डाल देंगे। उसके बाद में मैं डाल रही हूँ यहाँ पर नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे डेढ़ छोटा चम्मच लिया है। उसके बाद मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर और दो छोटे चम्मच जो है वो भर के धनिया पाउडर। इस सब्ज़ी में ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं होती है। कुछ लोग गरम मसाला डालते हैं, बट मुझे और मेरे हस्बैंड दोनों को ही गरम मसाला नहीं पसंद है, इसलिए मैं उसका यूज़ जो है वो नहीं करती हूँ। अब हम कर रहे हैं इसे अच्छे से मिक्स। तो यहाँ ये हो गया है अच्छा सा मिक्स। मैंने मिक्स करने का जो वीडियो है वो इंक्लूड नहीं कर रही हूँ, अदरवाइज़ ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से जो है वो मिक्स करने के बाद में अब मैं जो है वो इसको कवर लगा दूँगी। तो जब तक हमारी सब्ज़ी बन रही है, ये भीगे हुए बादाम जो थे मैं उनके कवर उतार के उनको जो है वो एक बाउल में निकाल रही हूँ।
तो बादाम यहाँ छिलके पूरे रेडी हो चुके हैं। अब मैं स्मूथी मेकर में ही इसका पेस्ट बनाऊंगी। हाँ, और ये पेस्ट बनाते वक्त अगर आपको पानी की ज़रूरत हो तो आप पानी डाल सकते हैं। मैं भी थोड़ा पानी डाल के थोड़ा सा सॉफ्ट ही बनाऊंगी, क्योंकि रूही जो मेरी डॉटर है उसे ये बिल्कुल सॉफ्ट ही पसंद आता है। तो अगर आप चाहें तो आप इसको थोड़ा सा दरदरा पीस सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो मैं यहाँ पर उसको पीस रही हूँ बारीक, और जैसे जैसे मुझे पानी की ज़रूरत पड़ रही है वैसे वैसे डाल रही हूँ। आपको टू रनी भी नहीं रखना है, एकदम लिक्विड ही भी नहीं रखना है। आप जो है वो इसको जिस भी हिसाब से आप चाहते हैं, अगर आपको थोड़ा दरदरा पसंद है तो आप दरदरा भी खा सकते हैं, और आपको अगर थोड़ा स्मूथ चाहिए, जैसे अगर आपके बेबीज़ हैं, टॉडलर हैं जो थोड़ा दरदरा खाना पसंद नहीं करते, तो उनके लिए आप इस तरह का पेस्ट जो है बना सकते हैं। तो पेस्ट भी बनकर एकदम से रेडी हो गया है। तो अभी जो है वो सब्ज़ी को देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी सब्ज़ी जो है बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और सब्ज़ी भी ऑलमोस्ट बन के रेडी हो गई है। लुक वाइज तो ऐसे ही दिख रही है, बट अभी जब मैंने इसे स्पून से हिला के देखा तो ये जो है एकदम तैयार है। तो अब हम इसे कवर करके रख देंगे। तो अभी मैंने एक पैन लिया है, पैन में डाला है एक बड़ा चम्मच घी का और उसे गर्म होने के लिए रख दिया है। तो पेस्ट डालने के बाद अभी हमें इसे अच्छे से जो है वो भूनना है घी में। थोड़ा सा भी अगर आपने ध्यान हटाया तो ये नीचे चिपकने लग जाएगा। अगर आप चाहें तो नॉन स्टिक में भी बना सकते हैं, बट मैं अभी इसी में बना रही हूँ। तो इसे अच्छे से आपको बारी बारी से जो है वो हिलाते रहना है और इसे लगभग पाँच से दस मिनट तक अच्छे से भूनना है घी में। दस मिनट भूनने के बाद मैंने यहाँ पर दूध गर्म किया था, वो डाल दिया है। और दूध में मैंने जो है वो होल क्रीम मिल्क था, तो मैंने उसमें थोड़ा सा पानी भी डाल के गर्म किया था। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे तो बहुत लिक्विड ही है, मैंने ज़्यादा इसलिए डाला है जब वो दूध रड़ के उसमें थोड़ा मावा बनता है तो वो टेस्ट करने में जो है वो बहुत ही गुड लगता है। और मेरी डॉटर को जो है वो इसी तरीके से पसंद है, थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाता है वो। तो अभी जो है आपको इसमें थोड़ी बहुत गांठें दिख रही होगी, ये जो है वो अभी थोड़ी देर में ही गायब हो जाएगी पूरी। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कोई भी गांठ नहीं है अभी। अब मैं इसे एक साइड में रड़ने के लिए रख दूँगी और इसे रड़ने में जो है वो कम से कम पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे। और मैंने इसको धीमे आंच पे रख दिया है। और मैं यहाँ पर पूड़ी के लिए जो है मैंने ऑयल रख दिया है। और अब जो है मैं छोटे-छोटे लोए बनाने जो है वो रेडी करूँगी।
मैं सोच रही हूँ जब तक वो हलवा बन के रेडी होता है, क्योंकि उसे बहुत टाइम लगता है, मैं काफ़ी देर तक उसे धीमे धीमे जो है वो अच्छे से रड़ाती हूँ। तो तब तक मैं जो है वो पूड़ी बना के तैयार कर लेती हूँ, बाकी अदर काम मैं बाद में करूँगी। तो यहाँ बस लोए बनने की शुरुआत हो गई है। तो यहाँ मैंने जो है वो पूड़ियाँ बनाना भी शुरू कर दिया है। तो मैं यहाँ पर फटाफट से पूड़ियों को बेल रही हूँ और इन्हें फटाफट से तल लेंगे ताकि काम फटाफट से ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पर पूड़ियाँ जो है एकदम फुली फुली जो है बन के एकदम तैयार हो गई है। तो मैं ऐसे ही सारी पूड़ियाँ निकाल लूँगी और यहाँ पे देखिए पूड़ियाँ जो है वो निकल के बन के रेडी हो गई है। और वीडियो में बहुत ही कम समय में लग रहा है, बट इसे बनाने में मुझे आधा घंटा लग गया। तो अभी मैंने इसे अच्छे से रड़ा लिया है पंद्रह से बीस मिनट तक और फिर मैं कर रही हूँ इसे अच्छे से मिक्स। अब हम डालेंगे इसमें इलायची पाउडर और करेंगे इसे अच्छे से मिक्स। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच जो है पीसी हुई चीनी और मैंने यहाँ पे गैस जो है वो बंद कर दिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और बस शुगर जो अच्छे से जब इसमें मिक्स हो जाती है तो ये हमारा हलवा जो है वो बनके तैयार हो गया है। आम, कुछ लोग बहुत डिफरेंट तरीके से इसको बनाते हैं, बट मैं इसको ऐसे ही बनाती हूँ क्योंकि इस वे में मेरी टॉडलर जो है वो इसको खाना बहुत पसंद करती है। तो अभी मैं बना रही हूँ बीन्स की सब्ज़ी। उसके लिए मैंने तेल डाला है। तेल गर्म होने के बाद उसमें मैंने डाला है राई। राई अच्छे से चड़कने के बाद अभी डाला है उसमें जीरा और मूंग दाल डाली है मैंने थोड़ी सी। और अब मैंने इसमें तिल के थोड़े से दाने डाले हैं और अब मैं अक्खे धनिए को दोनों हथेलियों में अच्छे से क्रश करके जो है वो इसमें डाला है। इसे अच्छे से फ्राई करने के बाद डाला है इसमें हींग। अब जो ये बीन्स है वो हमने इसमें डाल दिया है। चूँकि ये फ्रोज़न बीन्स है तो ये बहुत ही क्विकली बन के जो है वो रेडी हो जाता है। इसमें डाला है मैंने थोड़ा सा सॉल्ट, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर के। इसे हम करेंगे मिक्स और अब हम इसे कवर होके पकने देंगे। तो यहाँ मैंने डाला है दो टेबल स्पून जितना पानी और इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए रख दिया है। और पाँच मिनट बाद मैंने इसका कवर हटा के देखा तो ये एकदम अच्छी जो है वो बन के रेडी हो गई है। अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है और ये जो दानेदार मसाला जब हम इसमें डालते हैं तो बहुत ही क्रंची फ्लेवर आता है सॉफ्ट सी बीन्स के साथ में। तो ये फ्लेवर मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद है, उन्हीं की डिमांड पे ये दोनों सब्जियां बन रही है। तो बस अब ये सब्ज़ी जो है वो ऑलमोस्ट रेडी है।
तो बस अब हम इसे कवर करके एक साइड में रख देंगे। सब्जी इज़ डन। तो यहाँ मैंने वाइट प्लेन चावल पकने के लिए रख दिया है क्योंकि मैं दही चावल बनाऊंगी और दही चावल की रेसिपी मैं नहीं डाल रही हूँ इस वीडियो में क्योंकि बहुत ही सिंपल है। चावल बनाना है और उसमें दही डाल के तड़का देना है, तो वो जो है वो मैं बना लूँगी। तो अभी सारा खाना जो है वो रेडी हो गया है। तो आज जो है वो पूजा का दिन आ गया है। तो मैंने सुबह साढ़े पाँच बजे ही उठ गई थी और अच्छे से घर की सफाई करने के बाद अभी मैं नहा धो के रेडी होकर आ गई हूँ पूजा की प्रिपरेशन करने के लिए। तो यहाँ मैं सबसे पहले भोग की थाली में मैंने ये छोटी-छोटी कटोरियाँ लगा दी है ताकि मैं इनमें अपना भोग जो है वो सर्व कर सकूँ। और मैं आप सभी को मेरी और मेरे पूरे परिवार की तरफ से हैप्पी शीतला सप्तमी। भगवान शीतला माता जो है आप सभी को बहुत खुशी दे, हमेशा जो है आपको कोई भी रोग ना हो, बस यही मेरी कामना है। तो यहाँ पर मैंने जो है पांच पूड़ी, अ, लेके रख ली है, आप चाहें तो सात पूड़ी भी रख सकते हैं। और यहाँ है हलवा। तो दही चावल रखने के बाद इसी के साथ मेरी जो भोग की थाली है वो बन के रेडी हो गई है। अभी मैं पूजा की थाली जो है वो तैयार कर रही हूँ। मैंने थाली में जो है वो थोड़ा सा कुमकुम रखा है और दो अगरबत्ती ली है मैंने, और फिर मैंने लिया है मूली। मूली के बाद मैंने यहाँ पर जो है वो दिए की प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने थोड़ी सी मेहंदी भी ली है और ये काजल जो है वो हमें चाहिए होता है। थोड़े से मैंने यहाँ पर साबुत चावल लिए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है एक पानी का ग्लास। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो भी आपके पास फ्रूट अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। मेरे पास आज केला और एप्पल थे तो मैंने वो ले लिए हैं। तो उसके बाद मैं ये थोड़ा सा घी जो है वो लेके, अ, पूजा की थाली में रख रही हूँ। अ, ये घी जो होता है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है, अ, इस पूजा में। उसके बाद मैंने ये लिया है नारियल, और घी का यूज़ जो है वो हम अपनी आँखों के चारों तरफ लगाते हैं ताकि अगर कोई भी, अ, इस तरह की बीमारी चिकन पॉक्स वगैरह आए तो हमारी आँखों की जो है वो रक्षा हो सके। तो इसलिए घी हम पूजा में शामिल करते हैं, इसमें माँ का आशीर्वाद लेते हैं। फिर जितने भी घर में मेंबर हैं वो पूरी अपनी आँखों की चारों ओर जो है वो उसको लगा लेते हैं ताकि हमारी आँखों की जो है वो रक्षा हो सके। तो यहाँ पर जो है वो मैंने, आ, पढ़ाई जो है वो लगा ली है। ये सुंदर सी पढ़ाई, आ, मेरी मदर इन लॉ ने मुझे भेजी थी इंडिया से, तो ये मैंने यहाँ पर लगा ली है।
उसके बाद मैंने एक पानी का, ठंडे पानी का जो जग है वो भर के ले लिया है, क्योंकि शीतला माता जैसे नाम से ही हम जानते हैं कि शीतल मतलब ठंडा होना चाहिए जल। तो बस वो जल मैंने साफ़ सुथरा ले लिया है और उसके ऊपर जो है मैंने एक कवर जो है वो रख दिया है। अब मैंने यहाँ पर जो है मूली को काट रही हूँ। अब इस मूली को जो है हम जग के चारों तरफ बांध देंगे इस तरीके से। तो मूली बांधने के बाद जो थाली हमने तैयार करी थी, वक्त है उन्हें आगे रखने का, तो ये मैंने यहाँ पर रख दी है। तो यहाँ पर जो है मैंने एक और मूली बांधी है, जो कि थोड़ी सी उसमें येलो कलर का एक फूल है, तो थोड़ा अच्छा भी लगता है और भगवान को भी आ, हम थोड़ा अच्छा अच्छा करें तो हमें भी अच्छा फील होता है। तो अभी बस ये माता जी की जो चुनर है वो मैंने ऊपर की तरफ जो है वो रख दी है। तो उसके बाद यहाँ पर ये मैंने रखे हैं दो छोटे से हाथी, जो मैं अपनी हर पूजा में रखती हूँ। अगर आपने मेरा पिछले साल का शीतला सप्तमी का व्लॉग देखा होगा तो उसमें भी ये दोनों थे और ये एक ट्रेडिशनल सा लुक दे देते हैं आपकी पूजा को और बहुत ही अच्छा लगते हैं मुझे ये दोनों, तो मैंने यहाँ पे रख दिया है। उसके बाद छोटी माता और बड़ी माता को मैंने शीतल जल से जो है मतलब ठंडे पानी से नहला दिया था। उनका स्नान कराने के बाद में हाँ मैंने उन्हें साफ़ कपड़े से पोंछ के और यहाँ पर स्थापित कर दिया है। तो अभी हम फटाफट से इनकी पूजा शुरू करेंगे। तो उसके बाद जो नारियल था मैंने उसको मोली से इस तरह से लपेट के और जो हमारे ग्लास था पानी से भरा हुआ उसके ऊपर रख दिया है। और तो यहाँ पर मैंने कुमकुम के, काजल के और मेहंदी के उस जल के कलश पर जो है वो साथ साथ बिंदी लगा दी है, क्योंकि ये सप्तमी की पूजा है इसलिए। और भगवान को भी मैंने छोटी माता बड़ी माता को भी कुमकुम मेहंदी चावल जो है वो चढ़ा दिए हैं। और अब मैं जो है वो उन्हें अगरबत्ती जो है वो घुमा के दिखा रही हूँ। और यहाँ पर जो है मैंने दिया भी प्रज्वलित कर लिया है। और जो ये पार्ट जब मैं कर रही थी रिकॉर्ड तो वो किसी वजह से नहीं रिकॉर्ड हो पाया, तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि मैंने क्या-क्या किया जो कैमरे में नहीं है। और बस उसके बाद मैंने भगवान जी का आशीर्वाद लिया है। और अब मैं जो है जो भी भोग मैंने बनाया है वो धीरे-धीरे करके भगवान जी को खिलाऊंगी।
तो सब भोग लगाने के बाद और कथा पढ़ने के बाद मैंने भी भगवान जी का जो है वो आशीर्वाद ले लिया है। तो मेरे बाद यहाँ मेरे हस्बैंड भी जो है वो भगवान से आशीर्वाद ले रहे हैं। तो उसके बाद आ गई है मेरी डॉटर। मैंने उसको जो है वो तिलक करके और जब उसको ऊपर जो है वो चावल उछाले तो वो बहुत ही खुश हो गई है। अब मैं जो वो घी था वो उसकी चारों तरफ आंखों की तरफ मैंने लगा दिया है।
तो ये था आज का एक मेरा छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने बताया आप सभी को कि मैंने शीतला सप्तमी पर जो है वो क्या बनाया है और कैसे अगले दिन जो है वो उसकी पूजा करी है। आ, मैं जानती हूँ कि आ, थोड़े लोग जो है वो किसी और तरीके से पूजा करते होंगे, बट मैं जो है वो शुरुआत से ऐसे ही पूजा करती आई हूँ। ऐसे ही मैंने मेरी मम्मी को पूजा करते हुए देखा है और ऐसे ही मेरी मदर इन लॉ भी करती है। तो मैं उसी रिचुअल को जो है वो फॉलो करने की कोशिश करती हूँ। अगर कोई गलती हुई हो तो क्षमा कीजिएगा और मैं आप सभी से मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। और मैं प्रे करती हूँ शीतला माता से कि वो आप सभी को हमेशा खुशी रखे, खुशी से रखे और आप सभी को हर रोग से दूर रखे। तो बस इसी शुभकामना के साथ मैं लेती हूँ आप सभी से विदा। अगर वीडियो पसंद आया है तो hit the like button, do subscribe to my channel ताकि हमारी फैमिली जल्दी से बड़ी हुई। I will see you in next one. Bye for now.